नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में चर्चा करेंगे हम antral bhag 2 कक्षा 12वीं हिंदी से sooradas ki jhonpadi path के MCQ यानी कि बहुवैकल्पिक प्रश्न। तो पहला प्रश्न है, sooradas ki jhonpadi path किस उपन्यास का अंश है? ए गबन, बी गोदान, सी कायाकल्प, डी रंगभूमि। तो जो sooradas ki jhonpadi path है ये एक उपन्यास का अंश है जो मुंशी प्रेमचंद द्वा-, प्रेमचंद द्वारा रचा गया है और उस उपन्यास का नाम है रंगभूमि। तो इसमें विकल्प डी सही है। प्रश्न नंबर 2, सूरदास की झोंपड़ी में आग किसने लगाई? पूरा पाठ इसी के इर्द गिर्द है। सूरदास की झोंपड़ी में आग लगी किसने लगाई थी? ए भैरव ने, बी जगधर ने, सी सुभागी ने, डी बजरंगी ने। इसमें विकल्प ए सही है, भैरव ने। प्रिय विद्यार्थियों, आप इस पाठ के अलावा और दूसरे जो भी पाठ हैं कक्षा 11वीं और 12वीं के MCQ, वो भी आप इस चैनल पर देख सकते हैं। अब है प्रश्न नंबर 3, चूल्हा ठंडा किया होता तो दुश्मनों का कलेजा कैसे ठंडा होता? यह कथन किसने किससे कहा? ए नायक राम ने सूरदास से, बी नायक राम ने जगधर से, सी जगधर ने सूरदास से, डी सुभागी ने सूर्य से। इसमें विकल्प बी सही है, नायक राम ने जगधर से। ये जो कथन है ये नायक राम ने जगधर से कहा जिस समय सब लोग वहाँ खड़े हुए थे और उस झोंपड़ी में आग लगने का तमाशा देख रहे थे। प्रश्न नंबर 4, उसे झोंपड़ी के जल जाने का दुख न था, सूरदास को सर्वाधिक किस चीज़ का दुख था? सूरदास जब वहाँ पहुँचा तो झोंपड़ी के जल जाने का उसे इतना दुख न था जितना कि किसी और चीज़ का था। वो बार बार उस राख के ढेर में से उसको टटोल के देख रहा था। तो किस चीज़, कौन सी चीज़ थी वो? बर्तन जलने का, झोंपड़ी के जल जाने का, रुपयों की पोटली के जलने का, दीवारों के जलने का। तो इसमें विकल्प सही है, रुपयों की पोटली के जलने का दुख उसको सर्वाधिक था। विकल्प नंबर सी सही है इसमें। प्रश्न नंबर 5, पोटली में रुपए किस धातु के थे? ए सोने के, चांदी के, लोहे के, कागज के। विकल्प इसमें बी सही है, जो पोटली में रुपए थे वो चांदी के रुपए थे। पुराने समय में चांदी के रुपए ही अधिक चला करते थे। प्रश्न नंबर 6, सूरदास की पोटली में कितने रुपए थे? 500 रुपये से कम, 500 रुपये से कुछ ज़्यादा, 50 रुपये, 50 पैसे। इसमें विकल्प बी सही है, 500 रुपये से कुछ ज़्यादा थे। प्रश्न नंबर 7, भैरव ने सूरदास की झोंपड़ी में आग क्यों लगाई? भैरव ने सूरदास की झोंपड़ी में आग क्यों लगाई?
ए, सूरदास और सुभागी के अनैतिक संबंधों के शक में सूरदास के रुपए लूटने के लिए उसे जगधर और गांव वालों ने पीटा था, वह सूरदास को फायदा पहुंचाना चाहता था। विकल्प इसमें ए सही है। सूरदास और सुभागी के अनैतिक संबंधों के शक में भैरव सूरदास से चिढ़ने लगा था और इसीलिए उसने उसकी झोंपड़ी में आग लगाई थी। विकल्प नंबर ए सही है। प्रश्न नंबर आठ, भैरव के प्रति जगधर के मन में कौन सा भाव जगा? जिसमें भैरव ने जगधर को बताया कि हाँ आग मैंने लगाई है और रुपयों की पोटली वहाँ से मिली है जिसमें 500 से ज़्यादा रुपए हैं। तो उसको देख करके भैरव जगधर के मन में एक भाव जगा। वो कौन सा भाव था? प्रेम का, उत्साह का, ईर्ष्या का, धर्म का। तो इसमें विकल्प सी सही है, ईर्ष्या का भाव जगा था। प्रश्न नंबर नौ, हम तो सौ लाख बार बनाएंगे पंक्ति के अनुसार सूरदास की कौन सी विशेषता उभर कर आती है? ए नासमझी, बी बलशाली, सी दृढ़ निश्चय, डी पापी। तो जब बच्चा उसका मिठुआ पाठ के अंत में जब उससे पूछता है कि यदि हम इसको कोई इसको हज़ार बार मिटा दे, हज़ार बार आग लगा दे तो, तो सूरदास कहता जाता है कि हम भी इसको हर हर बार बनाएंगे। तो कहता है कि हम इसको सौ लाख बार मिटा दें तो, तो सूरदास कहता है कि हम भी इसको सौ लाख बार बनाएंगे। तो उसमें उनकी जो विशेषता उभर कर नजर आती है वो दृढ़ निश्चय है। विकल्प नंबर सी सही है इसमें, दृढ़ निश्चय। दस, सुभागी कौन थी? सूरदास की पत्नी, भैरव की बहन, गांव की सरपंच, भैरव की पत्नी। इसमें विकल्प डी सही है, जो सुभागी है वो भैरव की पत्नी थी। नंबर ग्यारह, सूरदास आर्थिक हानि को गुप्त क्यों रखना चाहता था या सूरदास जगधर को रुपयों की थैली का सच क्यों नहीं बताना चाहता था? जब जगधर उसको बार बार पूछता है फिर भी वो कह देता है कि मेरे पास इतने रुपए थे ही नहीं। तो उसमें कौन सा विकल्प सही हो सकता है? ए, वह नहीं चाहता कि लोग यह जानें कि भिखारी भी धन संचय कर सकता है। बी, वह चोरी होने के डर से नहीं बताना चाहता। सी, उसे समाज निंदा का भय था। डी, ए और सी दोनों। इसमें विकल्प डी सही है, ए और सी दोनों ही बातें हैं। इनके वो लोगों को बताना भी नहीं चाहता था कि भिखारी इस तरह से धन संचय कर सकता है और उसे समाज की निंदा का भी भय था। प्रश्न नंबर बारह, यह सुभागी को बहका कर ले जाने का जरीबाना है। पंक्ति में भैरव ने जरीबाना किससे कहा है? झोंपड़ी की आग को, चूड़ियों को, लाठी को, रुपयों की थैली को। विकल्प डी सही है इसमें, रुपयों की थैली को भैरव ने जरीबाना कहा। नंबर तेरह, जगधर ने भैरव को रुपए लौटाने की सलाह दी, इसके पीछे क्या कारण था? ए, भैरव से ईर्ष्या हो गई थी। बी, वह नेकनियत था। सी, खुद चुराना चाहता था। डी, दुकान खोलना चाहता था। इसमें विकल्प ए सही है, भैरव से उसे ईर्ष्या हो गई थी।
नंबर चौदह, छाती पर सांप लौटना मुहावरे का क्या अर्थ है? देखो पाठ में बहुत सारे मुहावरे आए हैं। प्रेमचंद की विशेषता रही है कि वो मुहावरों का प्रयोग करते हैं। ए ईर्ष्या करना, बी सांप लौटना, सी छाती पर मूंग दलना, डी सो जाना। विकल्प नंबर ए सही है। छाती पर सांप लौटना का मुहावरे का अर्थ होता है ईर्ष्या करना या जलन होना। प्रश्न नंबर पंद्रह, sooradas ki jhonpadi पाठ के आधार पर बताइए कि जगधर क्या काम करता था? समाज सेवा का, दुकानदारी का, खेती का, ठेकेदारी का। तो जो जगधर है वो दुकानदारी का काम करता था। बी सही है। नंबर सोलह, भिखारियों के लिए धन संचय पाप संचय से कम नहीं है। इस पंक्ति के अनुसार सूरदास के मन में कौन सा भाव है? ए समाज निंदा का भय है, बी समाज प्रशंसा का भय है, डी झगड़े का भय है, सी झगड़े का भय है, डी कानून का भय है। इसमें विकल्प ए सही है, समाज निंदा का भय है उसको। सत्रह, सुभागी रात भर कहाँ छिपी बैठी थी? अमरूद के बाग में, मंदिर में, जगधर के घर, नायक राम के घर। इसमें विकल्प ए सही है, वो मंदिर के पीछे अमरूद के बाग में रात भर छिपी हुई बैठी थी। क्यों बैठी थी? क्योंकि उसको बहनों से डर लगता था, बहनों से बहुत मारता था। नंबर अठारह, एक क्षण में मिठुआ घीसू और मोहल्ले के बीसों लड़के आकर इस भस्म स्तूप के चारों ओर जमा हो गए। पंक्ति में भस्म स्तूप किसे कहा गया है? पैसों की थैली को, रेत को, स्तूप को, राख के ढेर को। तो इसमें विकल्प डी सही है, राख के ढेर को लेखक ने भस्म स्तूप कहा है। उन्नीस, झोंपड़ी जल जाने पर सूरदास की दशा कैसी थी? प्रफुल्लित, निराशापूर्ण, आशापूर्ण, उत्साह भरी। इसमें विकल्प बी सही है, निराशापूर्ण। झोंपड़ी के जल जाने पर जो सूरदास है वो निराश हो जाता है, बिलक बिलक करके रोता है। बीस, सुभागी ने जगधर की बात सुनकर क्या प्रण किया? सूरदास के रुपयों की पोटली वापस ला कर दूंगी देगी, सूरदास से बदला लेगी, बहनों से बदला लेगी, या उपरोक्त सभी। इसमें विकल्प ए सही है। उसने प्रण किया कि चाहे मुझे उसके घर में कितनी मार सहनी पड़े, उसके घर में रहना पड़े, लेकिन मैं सूरदास के रुपयों की पोटली ज़रूर वापस ला कर दूंगी, क्योंकि ये जो सब कुछ हुआ है ये मेरी वजह से ही हुआ है। नंबर इक्कीस, सूरदास ने झोंपड़ी में रुपयों की पोटली कहाँ पर छुपा के रखी थी? ए धरन की आड़ में, बी चूल्हे के पीछे, सी धरती में गाड़ कर, डी बहनों के पास। विकल्प ए सही है, धरन की आड़ में उसने छिपा कर रखी थी।
बाईस, धरन का क्या अर्थ है? वह लकड़ी का लट्ठा जो दीवारों या खंभों पर आड़ा रखा जाता है, जिसे शैतीर कहते हैं। बी घाट जिस पर सीढ़ियाँ लगी होती हैं। सी धरना प्रदर्शन करना। डी उपरोक्त सभी। इसमें विकल्प ए सही है। वह लकड़ी का गट्ठा लट्ठा जो दीवारों या खंभों पर आड़ा रखा जाता है छत को रोकने के लिए या छत को मजबूती देने के लिए, उसे शहतीर भी कहा जाता है। तेईस, sooradas ki jhonpadi पाठ के आधार पर बताइए कि सूरदास किस में विश्वास रखता था। ए बदला लेने में, बी चोरी करने में, सी क्षमा करने में, डी गुंडागिरी में। इसमें विकल्प सी सही है, क्षमा करने में। तो पूरे पाठ में जो उसका भाव नज़र आया है वो क्षमा भाव नज़र आया है। तो दोस्तों आप अन्य वीडियोस के लिए भी इस चैनल को देख सकते हैं। धन्यवाद।